हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
ज्ञानेंद्र, इस समय Chhattisgarh में जहाँ पर आप मौजूद हैं, वहाँ पर किस तरीके की तस्वीर देखने के लिए मिल रही है?
रोमाना, Chhattisgarh के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल कहते हैं कि social distancing के साथ साथ फिजिकल डिस्टेंसिंग जरूरी है। कितना जरूरी है और कितना पालन हो रहा है उनके प्रदेश में, चलिए ये भी दिखाएँ। कल जब हम इस शराब दुकान की तस्वीर दिखा रहे थे तो ये बल्लियाँ नहीं थी, ये बाँस नहीं थे। ये जो आप देख रही हैं ये अभी कल ABP News द्वारा खबर दिखाए जाने के बाद उसका असर हुआ है। आपको याद होगा धमतरी जिले के कलेक्टर भी निकले थे। लेकिन social distancing के साथ साथ फिजिकल डिस्टेंसिंग मैं बार बार इसलिए जोड़ रहा हूं क्योंकि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल फिजिकल डिस्टेंसिंग की बात करते हैं। लंबी लाइन नहीं है, बिल्कुल लाइन लंबी लाइन नहीं है, लेकिन जिस तरह से कम लोगों में ही खड़े हैं उनको आप देख के समझिए कि कैसे लोग पास पास खड़े हैं। और इन्हें कंट्रोल करने के लिए कौन है? एक सुरक्षाकर्मी, वो वो वहां पर खड़े हैं। ये बताइए, लोग मान रहे हैं आपकी बात? मान रहे हैं? मान रहे हैं? कहाँ मान रहे हैं? इतने पास पास में तो खड़े हैं।
एक मीटर में तो खड़े हो, कितने खड़े हैं?
कहाँ खड़े हैं? देखिए देखिए, ये ये इसको बोलेंगे आप एक मीटर?
नहीं नहीं, वो
अभी आप डंडा मार रहे थे, डंडा क्यों मारना पड़ रहा था?
वो सैनिटाइज कर रहा है, वो सैनिटाइज कर रहा है वो।
हाँ? ये सैनिटाइज कर रहा है, सैनिटाइज कर रहा है। ये कह रहे हैं कि एक मीटर की दूरी है। अब आइए, जो ये कह रहे हैं उसी का जरा फैक्ट चेक कर लें। ये एक मीटर की दूरी है। दुर्गेश इधर आइए, ये देखिए, इसको कहेंगे ये, ये फिजिकल डिस्टेंसिंग है। रोमाना, ये फिजिकल डिस्टेंसिंग है। पुलिसकर्मी आंख में पट्टी बांधे हुए हैं और कह रहे हैं फिजिकल डिस्टेंसिंग। कल से लेकर अभी तक 35 करोड़ तो जरूर आपने कमा लिया होगा Chhattisgarh में एक दिन का जो शराब का जो राजस्व आया है, लेकिन 24 घंटे बीतने के बाद भी और ये पूरी भीड़ देखने के बाद भी, राजनांदगांव, रायपुर, धमतरी से तस्वीर आने के बाद भी अभी बाँस बल्लियां लगा रहे हैं। ये कैसे कहेंगे कि हम तैयार हैं और ये कैसे कहेंगे कि सब पालन हो रहा है social distancing का, फिजिकल डिस्टेंसिंग का? क्योंकि देखिए लोग कैसे खड़े हैं, लोग कैसे खड़े हैं। और ये जब जब कोई आता है, जब कैमरा आता है तो ये उन्हें रोक देते हैं कि भाई चलिए थोड़ा दूर होइए। लेकिन कब तक, कब तक कैमरों की नजर से ही प्रशासन बचेगा और कब तक सरकार ये तय करेगी? सरकार की ये दलील हो सकती है कि राजस्व नहीं है, एक दो दिन है, तीन दिन है, चार दिन है, विरोध होगा, उसके बाद सामान्य हो जाएगी। लेकिन जो आप कह रही थी अभी कुछ पल पहले कि अगर कोई भी कोरोना कैरियर यहाँ आता है, किसी भी, किसी को भी अगर कोरोना का संक्रमण होता है तो फिर कैसे बचा जा सकेगा? क्योंकि स्वास्थ्य सुविधाएं इतनी तैयार नहीं है जितनी आप कोरोना से लड़ने के लिए चाहते हैं।
नहीं, बिल्कुल, ये तो सवाल बड़ा हो जाता है ना ज्ञानेंद्र, ये सवाल बड़ा हो जाता है कि क्या पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था राज्य सरकारों की सिर्फ और सिर्फ शराब की कमाई पर ही आधारित है? ये सवाल बड़ा हो जाता है ना। जिस तरीके से ये ढील दी गई है, ये छूट दी गई है, कहां तो मंत्र था जान है तो जहान है, लेकिन सवाल ये कि 40 दिन तक जिन लोगों ने जान है तो जहान है स्वीकार करके अपने घर पर बैठने का फैसला लिया, सहयोग किया देश में कोरोना के खिलाफ जंग का, क्या वो आम आदमी इस समय इन तस्वीरों को देखकर जो ABP News पर आप देख रहे हैं खुद को ठगा सा महसूस नहीं कर रहा होगा? ये ABP News की अपील, शराब पीना यूँ भी सेहत के लिए हानिकारक है। शराब पीने से शरीर की जो प्रतिरोधक क्षमता है वो कम हो जाती है, इसीलिए कोरोना काल में शराब ना पिएं तो ही बेहतर है।